Bollywood bulletin. Tarak Mehta का उल्टा चश्मा ने पूरे किए 4000 एपिसोड, मुनमुन दत्ता ने शेयर किया जश्न का वीडियो। एक्ट्रेस मुनमुन दत्ता लोकप्रिय शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा टीएमकेओसी में अपने किरदार बबीता अय्यर के लिए जानी जाती है। उन्होंने शो के 4000 एपिसोड पूरे होने पर आभार जताया। यह शो पहली बार जुलाई 2008 में प्रसारित हुआ, अब अपने सोलहवें साल में है। यह चित्रलेखा पत्रिका में तारक मेहता के वीकली कॉलम दुनिया ने उंधा चश्मा पर आधारित है। पश्चिम बंगाल की रहने वाली 36 वर्षीय एक्ट्रेस बबीता का किरदार निभाती है, जो अय्यर तनुज महाशब्दे द्वारा अभिनीत की पत्नी है। वह जेठालाल दिलीप जोशी द्वारा अभिनीत की सीक्रेट क्रश है। शो के निर्माताओं द्वारा हासिल की गई इस उल्लेखनीय उपलब्धि के मौके पर मुनमुन ने इंस्टाग्राम पर 4000 एपिसोड का जश्न मनाते हुए अन्य कलाकारों के साथ कई तस्वीरें और बिहाइंड the scene के वीडियो शेयर किए। करण जौहर ने अपने बच्चों के जन्मदिन पर लिखा एक खूबसूरत नोट। फिल्म निर्माता करण जौहर ने अपने बच्चों यश और रूही को अपने जीवन के ब्राइट सनशाइन कहा। करण के दोनों बच्चे सात साल के हो गए हैं। उन्होंने बच्चों के जन्मदिन पर उनके लिए एक दिल छू लेने वाला नोट लिखा, साथ ही अपनी मां हीरू जौहर के लिए भी एक विशेष संदेश लिखा। करण ने इंस्टाग्राम पर अपने बच्चों के साथ एक तस्वीर शेयर की जिनका सरोगेसी से जन्म हुआ था। करण ने लिखा, मेरे जीवन के सबसे ब्राइट सनशाइन को जन्मदिन की शुभकामनाएं। आप दोनों की नासमझ और मनमोहक हंसी के आने से मेरी जिंदगी हमेशा के लिए बदल गई है। आप मेरे प्रति बेदाग साहस और दुनिया को देने के लिए भरपूर प्यार के साथ आए। कभी मत बदलना, बड़े हो जाओ, लेकिन कभी मत बदलो। उन्होंने अपनी मां को अपने परिवार की ताकत बताते हुए उन्हें धन्यवाद दिया। मां की भक्ति में लीन दिखी देवोलीना भट्टाचार्जी, कामाख्या मंदिर में किए दर्शन। साथ निभाना साथिया फेम एक्ट्रेस देवोलीना भट्टाचार्जी ने गुवाहाटी के कामाख्या मंदिर में आशीर्वाद मांगा और नीलाचल पहाड़ियों पर स्थित मंदिर की अपनी पवित्र यात्रा की तस्वीरें साझा की। फोटो शेयरिंग एप्लीकेशन इंस्टाग्राम पर देवोलीना ने मंदिर की अपना तस्वीरें साझा की। मंदिर के सामने पोज देते हुए देवोलीना को येलो कलर के सलवार सूट और बेज कलर का कोट पहने देखा जा सकता है। उन्होंने नो मेकअप लुक चुना और अपने बालों को खुला रखा। उनके माथे पर टीका लगा हुआ है और हाथ में लाल चुनरी है।
उनके गले में एक छोटी सी माला भी है। पोस्ट को शेयर करते हुए उन्होंने कैप्शन में लिखा, माँ कामाख्या। नेहा धूपिया ने आधी रात को किया अंगद को बर्थडे विश, पेस्ट्री काटकर सेलिब्रेट करते नजर आए एक्टर। एक्ट्रेस नेहा धूपिया ने आधी रात को अपने पति अंगद बेदी को बर्थडे विश किया, जिसका वीडियो उन्होंने सोशल media पर शेयर किया। पूर्व भारतीय क्रिकेट कप्तान बिशन सिंह बेदी के बेटे अंगद मंगलवार को अपना इकतालीसवां जन्मदिन मना रहे हैं। इस कपल को पेपराजी ने ब्रेकफास्ट डेट पर जाते हुए स्पॉट किया। वीडियो में अंगद और नेहा ब्लैक आउटफिट में ट्विनिंग करते हुए एक रेस्टोरेंट से बाहर आते नजर आ रहे हैं। नेहा के हाथ में एक पेस्ट्री है, जिस पर मोमबत्ती लगी हुई है। अंगद पेस्ट्री काटते हैं और पेपराजी बर्थडे विश करते हैं। नेहा ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो शेयर की, जिसमें वह अपने पति के लिए बर्थडे सॉन्ग गाती नजर आ रही है। अंगद मासूम मेहर को गोद में लेकर सो रहे हैं। बीएनटी की खास पेशकश।